हेलो फ्रेंड्स, पिछला जो चैप्टर था उसमें हमने कंप्यूटर बेसिक्स की जानकारी ली थी, जिसमें हमने देखा था कि हमारे पास कंप्यूटर में हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर दो तरह के एलिमेंट्स रहते हैं। कंप्यूटर हार्डवेयर की जानकारी हमने पिछले सेशन में ली और सॉफ्टवेयर में हमने देखा था कि दो तरह के सॉफ्टवेयर रहते हैं, ऑपरेटिंग सिस्टम और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। ऑपरेटिंग सिस्टम जो कि पूरे के पूरे कंप्यूटर के सभी कार्यों को मैनेज करते हैं, कंट्रोल करते हैं, ये सॉफ्टवेयर जो रहते हैं इन्हें ऑपरेटिंग सिस्टम कहते हैं। इस सेशन में हम ऑपरेटिंग सिस्टम की ही जानकारी लेने वाले हैं कंप्लीट रूप में। चैप्टर टू पूरा का पूरा ऑपरेटिंग सिस्टम पर आधारित है। ऑपरेटिंग सिस्टम क्या है और क्या इसके कार्य हैं, इन सभी चीजों की जानकारी लेने वाले हैं। तो आइए शुरुआत करते हैं। बेसिकली ऑपरेटिंग सिस्टम है क्या? ऑपरेटिंग सिस्टम कंप्यूटर यूजर यानी कि वो व्यक्ति जो यूज करता है, जैसे मैं और आप, और कंप्यूटर हार्डवेयर के बीच एक इंटरफेस है। मैं डायरेक्टली कंप्यूटर के हार्डवेयर से कार्य नहीं ले सकता, लेकिन मैं ऑपरेटिंग सिस्टम को चला सकता हूँ। इसका अर्थ यह हुआ कि ऑपरेटिंग सिस्टम को अगर मैं कोई इंस्ट्रक्शंस या कमांड देता हूँ, वह इस कमांड्स या इंस्ट्रक्शंस को कंप्यूटर हार्डवेयर तक पहुँचा देता है, जिससे कि हम अपने हार्डवेयर से काम ले पाते हैं। ऑपरेटिंग सिस्टम के द्वारा बहुत सारे सॉफ्टवेयर प्रोग्राम और हार्डवेयर को मैनेज किया जा सकता है या किया जाता है। यहाँ कुछ एग्जाम्पल्स हैं जो बड़े पॉपुलर और इंपॉर्टेंट ऑपरेटिंग सिस्टम है, जैसे लेटेस्ट जो विंडोज 10 है, Windows 8, Windows 7, Windows Vista, Windows XP, Windows 2000, MS DOS. ये सभी के सभी ऑपरेटिंग सिस्टम जो मैंने अभी बताए हैं, विंडोज 10 से लेके एम एस डोस तक, ये सभी माइक्रोसॉफ्ट कंपनी के द्वारा बनाए गए हैं। इसके अलावा एक अलग कंपनी है एप्पल्स, मैक ओएस है, इसके अलावा आईओएस, ये दोनों एप्पल की कंपनी के हैं। क्रोम ओएस जो कि गूगल का ऑपरेटिंग सिस्टम जो लॉन्च किया गया है नया बिल्कुल, लाइनक्स, यूनिक्स, ये ऑपरेटिंग सिस्टम जो है ये लाइनक्स वालों के ऑपरेटिंग सिस्टम है। तो ये कुछ ऑपरेटिंग सिस्टम के एग्जाम्पल्स हैं। अगर हम ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करें तो ऑपरेटिंग सिस्टम कंप्यूटर यूजर और कंप्यूटर हार्डवेयर के बीच में एक इंटरफेस है। यह हमारे द्वारा दी गई इंस्ट्रक्शंस और कमांड को कंप्यूटर को एक्सप्लेन करता है। ऑपरेटिंग सिस्टम के द्वारा सभी सॉफ्टवेयर प्रोग्राम और हार्डवेयर को बड़े आराम से मैनेज किया जाता है। अगर आप इस ग्राफ में देखें तो सबसे पहले यूजर है, यानी कि मैं या आप। हमारे पास एप्लीकेशंस होती हैं प्रयोग करने के लिए, जैसे मुझे अगर टाइप करना है तो वर्ड, एक्सेल या पावर पॉइंट का इस्तेमाल करूंगा। लेकिन जैसे ही मुझे फाइल सेव करनी है उस समय मुझे ऑपरेटिंग सिस्टम की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि कंप्यूटर के हार्डवेयर से ऑपरेटिंग सिस्टम कार्य ले सकता है। मैंने अपना वर्ड की फाइल में टाइप कर लिया है, लेकिन जैसे ही फाइल सेव पे जाता हूं, अब मेरा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर जो है वो रिक्वेस्ट करेगा ऑपरेटिंग सिस्टम को, यानी कि एम एस वर्ड रिक्वेस्ट करेगा विंडोज को, विंडोज 10 को या विंडोज 8 को, जो भी विंडोज में यूज कर रहा हूं। ये एग्जाम्पल है केवल। और विंडोज 10 जो है वो कंप्यूटर हार्डवेयर से चेक करेगा कौन सी ड्राइव पे स्पेस खाली है, और जब मैं सपोज करें डी ड्राइव पे फाइल सेव करना चाहता हूं तो ऑपरेटिंग सिस्टम चेक करेगा डी ड्राइव पे जो वर्ड की नाम की फाइल मैं सेव करना चाहता हूं उस नाम से पहले कोई फाइल तो नहीं है, या मेरे पास डी ड्राइव भर तो नहीं चुकी है।
तो इस तरह से जो ऑपरेटिंग सिस्टम है, मेरे और हार्डवेयर के बीच में कड़ी का काम करता है। मैं अपनी सभी कमांड्स ऑपरेटिंग सिस्टम को प्रोवाइड करता हूँ और ऑपरेटिंग सिस्टम उन्हीं कार्यों को हार्डवेयर से लेता है। अगर हम ऑपरेटिंग सिस्टम की हिस्ट्री की बात करें तो जैसे जैसे हमारे कंप्यूटर की एवेल्युएशन हुई है, उस तरह से ऑपरेटिंग सिस्टम में भी काफ़ी सारे बदलाव आए हैं समय समय पर। ऑपरेटिंग सिस्टम जनरल मोटर्स द्वारा 1956 में तैयार किया गया था। उस समय यह ऑपरेटिंग सिस्टम आईबीएम नामक मेन फ्रेम कंप्यूटर को चलाने के लिए बनाया गया था। 1960 में मल्टी प्रोग्रामिंग के कॉन्सेप्ट का विकास किया गया, जिसमें कई प्रोग्राम को एक ही बार में मेमोरी में रन कर सकते थे। माइक्रो प्रोसेसर टेक्नोलॉजी इस आधार पर विकसित हुई कि 1970 के दशक में टाइम शेयरिंग और रियल टाइम सिस्टम के रूप में मेन फ्रेम कंप्यूटर के रूप में डेस्कटॉप कंप्यूटर का निर्माण संभव हुआ। 1980 में Microsoft disk operating system available हो गया, यानी कि एम एस डोस जिसको हम जानते हैं। यह सी यू आई अर्थात command user interface type operating system है। अभी भी है आपके पास विंडोज़ 10, विंडोज़ 7 सभी तरह के ऑपरेटिंग सिस्टम में as a part of operating system रहता है। 1980 से 1990 के माइक्रोसॉफ्ट में operating system Windows operating system की शुरुआत हो गई। उन्नीस सौ इक्यानवे में लाइनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम रिलीज किए गए। हमारे पास मार्केट में बहुत सारे पेड और फ्री बेस्ट और एडवांस ऑपरेटिंग सिस्टम इस समय उपलब्ध हैं, जैसे Windows 10, Ubuntu, Chrome OS, free BSD, इसके अलावा Windows XP, Windows 7, Windows 8, Windows 10, ये सारे ऑपरेटिंग सिस्टम जो है ये हमारे पास माइक्रोसॉफ्ट कंपनी के द्वारा दिए गए हैं। इसमें इंपॉर्टेंट बात यह है कि जैसे जैसे कंप्यूटर का वैल्यूएशन हुआ इलेक्ट्रॉनिकली, उसके साथ साथ हमारे पास ऑपरेटिंग सिस्टम यानी कि सॉफ्टवेयर में भी काफ़ी सारे बदलाव होते चले गए। आज की डेट में हम जो ऑपरेटिंग सिस्टम प्रयोग करते हैं वह ऑपरेटिंग सिस्टम बहुत ज़्यादा एडवांस रहता है, जिसमें बहुत सारे कार्य हो सकते हैं, बहुत फास्ट कार्य हो सकते हैं और हम कंप्यूटर की हार्डवेयर को बड़ी आसानी से मैनेज कर पाते हैं। अगले सेशन में बात करेंगे मुख्य कार्य क्या रहते हैं ऑपरेटिंग सिस्टम के, उसकी जानकारी लेंगे अगले सेशन में। धन्यवाद।